दो बैंक दोस्तों, दो बैंक, एक पीएसयू गवर्नमेंट बैंक एंड एक प्राइवेट बैंक। दोनों पैनी स्टॉक छः महीना पहले हमने इन दोनों स्टॉक के बारे में एक बार एडवाइस किया था दोस्तों कि जिसको 20 से 25 परसेंट छः महीना में आपको प्रॉफिट चाहिए तो छः महीना के लिए स्टॉक्स ले लीजिए। और न, यही नवंबर का महीना है दोस्तों, इसी नवंबर के महीने में छः महीना पहले एक नवंबर से लेकर दस नवंबर के बीच में बताया था और छः महीना बीतने के बाद नवंबर, अक्टूबर, सितंबर, अगस्त, जुलाई, जून, जून में एडवाइस किए थे। और ये प्राइस जो था इन दोनों बैंकों के 20 परसेंट से 25 परसेंट दोनों बैंकों में सेम जितना मैंने बोला था वही हुआ दोस्तों। और ये भी बताए थे कि जिसको अगर आप 20 परसेंट से लेकर 25 परसेंट, बीस परसेंट, बाईस परसेंट, तेईस परसेंट, चौबीस, पच्चीस परसेंट तक अगर आपको प्रॉफिट करना है तो इस दोनों बैंकों में इन्वेस्ट कीजिए। और ये आज देखने को जो मिला दोस्तों, हंड्रेड परसेंट जो मेरी एडवाइस थी आज देखने को मिल रहा है। चलिए मैं आपको बता दूं प्रत्यक्षम किम प्रमाण, प्रेजेंट टाइम में इन दोनों बैंकों के किसी का 20 परसेंट से बाईस तेईस परसेंट है, किसी का 20 परसेंट से 25 परसेंट तक है दोस्तों। दो ही बैंक, एक प्राइवेट और दूसरा पीएसयू गवर्नमेंट के बैंक, और दोनों बैंकों में ज़बरदस्त घोटाला हुआ था दोस्तों। और इस घोटाले के बाद इन दोनों बैंकों की ऐसी स्थिति हो गई थी कि लगता था कि ये बैंक अब दोनों बंद हो जाएंगे, लेकिन दोनों बैंक बंद नहीं हुए, लड़खड़ाते गिरते पड़ते खड़े हुए। और उस बीच सभी को अच्छे से अच्छे एनालिसिस्ट को, एडवाइज़र को पता चलता था कि ये दोनों बैंक सही में बंद हो जाएंगे। कुछ दिन तक तो कुछ ऐसी न्यूज़ भी चलने लगी थी। Punjab NationalBank की बात कर रहे हैं दोस्तों और Yes Bank की बात कर रहे हैं। Punjab NationalBank तेईस परसेंट चौबीस परसेंट दिया, बाईस परसेंट से चौबीस पच्चीस परसेंट दिया छः महीने में, तो Yes Bank ने दिया पच्चीस परसेंट से ज़्यादा प्रॉफिट दोस्तों। और ये सभी के सभी स्टॉक जो है आपको सौ रुपये के पार जाने वाले हैं, ये भी जान लीजिए। हम तो लगातार गिरावट में लेते रहेंगे, आगे आपकी मर्जी, इसलिए कि पैसा आपका लगता है दोस्तों। और 2023 में Yes Bank और Punjab NationalBank, ये दोनों बैंकों की रफ्तार मिसाइल से भी तेज़ रफ्तार होगी, इसलिए अपर सर्किट पे अपर सर्किट लगने के टाइम अब आ गए दोस्तों। तो चलिए देखते हैं Yes Bank और Punjab NationalBank सोमवार से क्या होता है 2023, दो महीना पहले इन दोनों बैंकों के पहले फिर बताते हैं दोस्तों। दो महीना पहले M B A B K Singh बता रहे हैं आपको, 2023 आने से पहले एक बार ज़रूर अपने रडार पे रख लीजिए।